देश में अंग्रेजों के जमाने से चल रहे तीन अपराधिक कानून आज से बदल गए हैं। इनमें शामिल धाराओं का सी ये लंबर भी बदल दिया जाएगा। इनमें शामिल धाराओं के जबकि 9 नई धाराएं और 49 उप धाराएं जोड़ी गई हैं। वही नई भारतिय साक्षिय अधिनियम में भी बदल आप किये गए इसमें 170 अधिनियम कानून ताई किये गए हैं। तो ऐसी होगी धाराएं आपकी स्क्रीन पर भी ग्राफिक्स के जरीए आप समझ सकते हैं। जो बदलाव हुआ है और आज से ये तीनों अपराधिक कानून लागू होने जा रहे हैं। और जो तीन नए कानून हैं उनमें कई बड़े बदलाव भी हुए हैं। आरेसस प्रमुख मोहन भागवात तीन दिनों के दोरे पर कल वारणसी पहुँचे। आज मोहन भागवात संग भवन में आयूजित आरेसस की शाखा में शामिल होंगे। इसके बाद वो गाजिपूर जाएंगे और गाजिपूर में मोहन भागवात परमवीर चक्र विजेता वीर अब्दुल हमीद के जीवन पर लिखी केताब का विमोचिन करेंगे। मोहन भागवात धामूपूर से हतियाराम मठ जाएंगे और संत भवानी नंदन यती महराच से आशिरवाद लेंगे। अभियान चलाएंगे। समाजवादी पार्टी साथ जुलाई तक पुरे प्रदेश में पीडिये पेल व्रिक्षार ओपन कारिक्रम करेगी। T20 वर्ल्ड चैंपियन टीम इंडिया अब इनाम की बारिश शुरू हो गई। बी सी सी आई ने 125 करोड के इनाम का एलान कर दिया है। और बी सी सी आई सचेव जैशाह ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर इसकी जानकारी दी। टीम इंडिया को T20 वर्ल्ड कप जीतने की बधाई देते हुए जैशाह ने यह एलान किया है। अम्रोहा के रहने वाले चित्रकार जुहेब खान ने T20 वर्ल्ड कप में इंडिया की जीत पर खुशी जताई। उन्होंने विराट कोली और रोहिट शर्मा का साथ फीट का चित्र दिवार पर बना कर खुशी का इजहार किया। अपनी पिक्चर में विराट कोली और रोहिट शर्मा को चैंपियन बताया गया है। जोहाप खान लगातार समसामईक घटनाओं पर आधारित कोईले से दिवार पर चित्र बना कर अपनी प्रतिभा का इजहार करते रहते हैं। अयोद्या में आज से रामलला को बीस नए पुजारी मिल जाएंगे। पुजारी रामंदर में पहले से कारे रत पुजारी के सहायक के तोड़ पर काम करेंगे रामंदर में पुजा अर्चना के लिए रामंदर ट्रस्ट ने पुजारी को भरती कर ट्रेनिंग दी थी और ट्रेनिंग में बेतर प्रदशन करने वाले पुजारी को रामंदर ड्रेस कोड भी लागू करेगा इसमें पुजारी को चौबंदी साफा और धोती पहननी होगी पुजारीों के साथ करमचारियों के लिए भी रामंदिर ट्रस्ट ड्रेस कोड जारी करेगा युगांडा में फसे हुए भारते मजदूरों की सकुषल वतन वातसी शुरू हो गई है तीन मजदूर युगांडा से भारत लौटे हैं मजदूरों ने वापस लौट कर राहत की सांस ली मजदूरों ने युगांडा से बेहत मार्मिक वीडियो जारी कर मदद मागी थी परफ्स आने वाले मजदूरों ने बुदी सरकार को शुक्रियादा किया है अगदने नरेंडर मोदी जबसे देश के प्रदानमंतरि बरहे हैं किसी भी भारतिये के साथ विदेश में कहीं उत्विनन नहीं हो रहा नहीं तो चाहे हवाही जहाज भेज के बुलाना हो चाहे देश का मंत्री भेजना हो हर भारतियों को विदेश में भी सुरक्षा देने का काम प्रदान मंत्री जी ने किया है उनके इसी पध्धती से प्रेड़ना प्राप्त करके धर्में नभारतवाजी मानिनी MLC और श्री विजेश चौधरी जब मेरे पास इस विशा को लेकर आए तो मैंने तुरत उस पर शिठी लिखी मानिनी विदेश मंत्री जी को और उनके आप भेज कर बात की अगर प्रांट हिंदुस्तानी हिंदुस्तान वापस आएगा और वक्तिक शोटे से ब्रेकर जल्द लाटेंगे